नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel sk education में। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग राज्य सेवा परीक्षा जो 2019 में हुई थी उसका Result Declare हो चुका है, जिसकी बात हम आज करेंगे। जिन भी छात्रगण का इसमें सिलेक्शन हुआ है मेंस के लिए, उन सभी को मेरे तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे कि, कि इनका कितना cut off गया है और किन किन छात्रों का। आप देख सकते हैं, जैसे मैं आपको स्क्रीन में शो कर रहा हूं कि किस तरीके से कितने छात्रों का इसमें सिलेक्शन हुआ है और आगे इसकी क्या प्रोसेस रहेगी। तो पहले हम बात करते हैं cut off की। तो मैं बताना चाहूँगा कि जो अनरिजर्व्ड जनरल में आते हैं उसमें आपका जो मेल वर्ग है उनका cut off गया है 146, वहीं जनरल में अनरिजर्व में फीमेल वर्ग का गया है 142 मार्क्स। वहीं मैं एससी की बात करूं तो एससी में ओपन जो है 140 और फीमेल वर्ग का 136 गया है। यहीं मैं एसटी की बात करूं अनुसूचित जनजाति की, तो इसमें 128 ओपन में गया है और फीमेल का एसटी में 126 गया है cut off. आगे मैं बात करूं ओबीसी की, जो भी आपके छात्र ओबीसी से आते हैं उनका cut off गया है 146 मार्क्स एंड ओबीसी में जो फीमेल वर्ग की हैं उनका cut off गया है 140 मार्क्स। इसी में एक नई जो कैटेगरी जोड़ी गई पिछले सालों में वो है ईडब्ल्यूएस, जिसमें इसमें नॉर्मल ईडब्ल्यूएस का कहा गया है कितना 142, 142 मार्क्स, वहीं इसमें ईडब्ल्यूएस फीमेल का गया है 134 मार्क्स। तो ये रहा आपका क्या cut off. और अब बात आती है कि कितने छात्रों का सिलेक्शन हुआ है, तो करीब 10,000 के ऊपर छात्रों का यहाँ पर सिलेक्शन किया गया है। तो इन सभी 10,000 छात्रों को मेरे तरफ से मेंस के लिए काफ़ी हार्दिक शुभकामनाएं और आप अपनी तैयारी पर लग जाइए, जुट जाइए, क्योंकि आपको इसमें कम से कम 2 महीने के से या उससे भी कम का समय आपको मेंस की तैयारी के लिए मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी आपके उपयोगी लगी होगी। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।